नमस्कार, जोहार। भारतीय सेना को लेकर दिए गए राहुल गांधी के बयान को लेकर बीजेपी कांग्रेस पार्टी पर हमलावर है। बीजेपी ने राहुल गांधी का चरित्र जयचंद की तरह बताया है। बीजेपी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने आरोप लगाया है कि राहुल गांधी भारतीय सेना का मनोबल तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। उन्हें समझना चाहिए कि ये उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है। ऐसा प्रतीत होता है कि राहुल गांधी ने दुश्मन देशों से समझौता किया हुआ है कि जब जब भारतीय सेना अपना पराक्रम दिखाएगी, राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी सेना का मनोबल तोड़ने का कार्य करेगी। बीजेपी प्रवक्ता ने कहा है कि बीते आठ सालों में भारत की एक इंच जमीन पर विदेशी कब्जा नहीं हुआ है। गौरव भाटिया ने कहा है कि राहुल गांधी जान लें कि यह उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है। भारत की एक इंच भूमि न किसी के कब्जे में है और न किसी में हिम्मत है कि वह कब्जा कर ले। विश्व की सबसे बहादुर सेना हमारे पास है, कूटनीतिक तौर पर हम सक्षम हैं। ऐसे में यह संभव नहीं है कि कोई हमारी एक इंच भूमि पर कब्जा करे। लेकिन जब जब सेना के कारण देशवासियों की छाती छप्पन इंच का होती है तो कांग्रेस और राहुल गांधी की छाती छह इंच का हो जाती है। बीजेपी के नेता ने राहुल गांधी से कहा है कि भारत की सेना सक्षम है। अब भारतीय सेना और सीमा सुरक्षित हो रहे हैं तो कांग्रेस को इतना दर्द क्यों हो रहा है? प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जब जब देश एकजुट हुआ है तब तब कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी ने एकजुटता की पीठ पर खंजर भोंकने का काम किया है। उन्होंने तो पुलवामा हमले पर कहा था कि छप्पन इंच का सीना कहां गया, यह कहकर उन्होंने मजाक उड़ाया था। जवाब देने के लिए सर्जिकल स्ट्राइक किया। बीजेपी ने राहुल गांधी से इस बयान पर माफी मांगने की मांग की है और कहा है कि मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उन्हें राहुल गांधी को बर्खास्त कर देना चाहिए।